हेलो बच्चों, good morning. Standard second, subject Hindi. बच्चों, आज के वीडियो में हम आपकी हिंदी किताब के पेज नंबर 91 पर जो कविता दी हुई है वो समझेंगे। तो पेज नंबर 91 निकालिए। निकाला बच्चों, देखिए 15 नंबर पर कविता दी है जिसका नाम है सब्जी वाला। तो सब्जी वाला किसे कहते हैं? तो जो सब्जियां बेचने का काम करते हैं उसे हम सब्जी वाला कहते हैं। तो यहाँ इस कविता में ऐसे ही एक सब्जी वाला है जो सब्जी बेचने आया है। तो उसके ठेले में अलग-अलग सब्जियां हैं। उन सब्जियों के बारे में यहाँ उन सब्जियों का वर्णन दिया हुआ है जो आज हम समझेंगे। तो आप देखिए, आपकी किताब में एक सब्जी वाले का चित्र दिया है ना, ये रहा। और उसके ठेले में देखिए कई सारी अलग-अलग सब्जियां दिखाई देती है ना, जैसे कि आलू, बैंगन, फूल गोभी, भिंडी, मटर, टमाटर, फिर ये क्या है, कटहल आदि सब्जियां वो बेचने आया है और कुछ लोग सब्जियां खरीद रहे हैं। तो इन सब्जियों के बारे में हम आज जानेंगे और उससे पहले यहाँ जो शब्दार्थ दिए हैं वो समझ लेते हैं। देखिए आप किताब में पहला शब्द है संग। संग का मतलब होता है साथ। उसके बाद सिमटी, सिमटी यानी सिकुड़ना। उसके बाद पीछे देखिए रोब, रोब का मतलब है प्रभाव जमाना। उसके बाद हलचल, हलचल यानी हिलने या डोलने की क्रिया या प्रक्रिया। तो ये सभी शब्दार्थ आपको अपनी नोटबुक में नए पेज पे पहले कविता का हेडिंग लगाना है और इसके नीचे फिर आपको ये सभी शब्दार्थ लिखने हैं। अब हम ये कविता पहले गाएंगे और फिर मैं आपको ये कविता समझाऊंगी। लेकर सब्जी ताजी ताजी लो आया है सब्जी वाला। ठेले पर सबसे आगे है शिमला के आलू। आलू के संग मटक रहे हैं अरबी और कचालू। गोभी बैंगन मिर्च टमाटर ने है घेरा डाला। एक और लुक छिपकर बैठी भिंडी नरम नरम सी। सिमटी है यो मटर की जैसी आई बड़ी शरम सी।
पीछे देखिए, अलग सभी से रोब दिखाता, जमकर बैठा कटहल, अदरक नींबू लहसुन की भी बड़े मजे की हलचल। अब हम ये कविता समझेंगे। तो सबसे पहले देखिए, लेकर सब्जी ताजी ताजी, लो आया है सब्जी वाला। सब्जी वाला जो आया है वो कैसी सब्जियां लेकर आया है? ताजी ताजी। हमें ताजी ताजी सब्जियां ही पसंद आती है ना। हम जब सब्जियां खरीदने जाते हैं बाजार में तो ताजी ताजी सब्जियां ही पसंद करते हैं। ठेले पर सबसे आगे है ये शिमला के आलू। तो ये जो है उसे क्या कहते हैं? ठेला। तो ठेले पर कौन सी सब सब्जी सबसे आगे है? आलू की। देखिए आपने यहाँ आलू दिखाई दे रहे हैं ना, कौन से आलू है ये? शिमला के आलू के जो अलग अलग प्रकार होते हैं इसमें ये एक प्रकार है। कौन सा आलू है ये? शिमला के आलू। वो ठेले पे सबसे आगे है। आलू के संग मटक रहे हैं अरबी और कचालू। आलू के संग कौन मटक रहा है? अरबी और कचालू। गोभी, बैंगन, मिर्च, टमाटर ने है घेरा डाला। और कौन कौन सी सब्जियां हैं? गोभी, फिर बैंगन, मिर्च, टमाटर आदि ने जैसे कि चारों तरफ से घेरा डाला हो ऐसे दिखाई देती है। एक और लुक छिप कर बैठी भिंडी नरम नरम सी। एक और लुक छिप कर बैठी, जैसे कि हम लुक लुका छिपी का खेल खेलते हैं तब कैसे छिप जाते हैं, वैसे ही जो भिंडी है सभी सब्जियों के पीछे ऐसे छिप गई है कि जैसे वो लुक लुक छिप कर बैठ गई है। कैसी है भिंडी? नरम नरम सी। सिमटी है यो मटर की जैसी आई बड़ी शर्म सी। और वो सिमट गई है जैसे कि मटर हो। मटर आपने देखे ना, दूर से हम देखे तो भिंडी और मटर एक जैसे दिखाई देते हैं, लेकिन मटर छिलकों के अंदर छिपे हुए होते हैं। हमें उन छिलके छिलकर उनको बाहर निकालना पड़ता है ना, वैसे ही भिंडी आज मटर के जैसे सर, उसको जैसे कि शर्म आ रही हो ऐसे वो छिपकर बैठ गई है।
पीछे देखिए, अलग सभी से रोब दिखाता जमकर बैठा कटहल। कटहल भी एक, एक सब्जी का नाम है। तो ये ठेले में कटहल जैसे कि सब पर रोब जमा रहा हो, उसी तरह जमकर बैठ गया, क्योंकि कटहल सभी सब्जियों के मुकाबले थोड़ी बड़ी, बड़ा होता है, इसलिए जैसे सब पर वो रोब जमाता है। अब, अब बच्चों में आप देखते हैं ना, जो बच्चा ज्यादा ताकतवर होता है वो दूसरे बच्चों पर रोब जमाता है, जमाता है ना। तो उसी प्रकार ये कटहल की जो सब्जी है वो भी दूसरी सब्जियों के मुकाबले थोड़ी बड़ी होती है साइज में, तो वो दूसरी सब्जियों पर जैसे रोब जमा रही हो वैसे बैठा है। अदरक नींबू लहसुन की भी बड़े मजे की हलचल। तो जो ठेले में अदरक है, नींबू है, लहसुन है, वो सभी सब्जियां भी बड़े मर्जे की हलचल यानी कि हलने डुलने की क्रिया कर रहे हो, ऐसी दिखाई देती है। तो बच्चों, ये सभी सब्जियां आप लोग खाते हो? खाते हो ना? तो हमें ये सभी सब्जियों खानी चाहिए, खासकर हरी सब्जियों हमें ज्यादा खानी चाहिए। वैसे तो सभी बच्चों को आलू की सब्जी ज्यादा पसंद होती है, आलू की सब्जी भी बनती है। उसके अलावा भेलपूरी, चाटपूरी, फिर पानीपूरी, फिर समोसे, कचौरी, आलू पराठे, सभी में आलू डाला जाता है ना, और वो सभी वानगियाँ बहुत स्वादिष्ट बनती है, वो सभी बच्चे बड़े मजे से खाते हैं ना। तो हमें आलू के साथ साथ इन हरी सब्जियां भी खानी चाहिए। तो ये सभी सब्जियां हमारे सेहत के लिए बहुत ही गुणकारी होती है। अब हम ये जो कविता है उसका जो अभ्यास के लिए टॉपिक है वो दूसरे वीडियो में देखेंगे। गुड बाय बच्चों।